फ्रेंड्स, ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ टू दुनिया की अकेली ऐसी महिला है जो बिना वीज़ा और passport के लगभग सौ से ज़्यादा देश घूम चुकी है। दरअसल, ब्रिटिश राजघराने में महारानी को छोड़कर बाकी सभी सदस्यों के पास passport है, जिसका इस्तेमाल वो फॉरेन टूर के लिए करते हैं। लेकिन महारानी के पास कोई passport नहीं है। इसकी वजह यह है कि ब्रिटेन के बाकी नागरिकों को वही passport जारी करती है। ऐसे में उन्हें खुद passport की ज़रूरत नहीं है। हालाँकि यह बात अलग है कि उनके पास कुछ सीक्रेट दस्तावेज़ है। महारानी के दूत दुनिया भर में ये दस्तावेज़ को पहुंचाते हैं। ये दस्तावेज़ अपने आप में passport की तरह ही वैलिड होते हैं। वहीं महारानी के पास ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो कार चला सकती है। यहाँ तक कि उनके पास अपना पर्सनल एटीएम मशीन भी है, जिससे शाही परिवार की कैश की ज़रूरतें पूरी होती है। ब्रिटेन में महारानी एलिजाबेथ ही एकमात्र ऐसी शख्सियत है जिन्हें इनकम टैक्स तक भरने की ज़रूरत नहीं है और इन पर कोई मुकदमा भी नहीं चलाया जा सकता। एक बात और है कि महारानी एलिजाबेथ साल में दो बार अपना बर्थडे मनाती हैं। ऐसा करने वाली ये दुनिया की एकमात्र महारानी है। उनका बर्थडे ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा में अलग अलग डेट्स को मनाया जाता है। ब्रिटेन में हर साल जून के पहले, दूसरे या तीसरे शनिवार को महारानी का बर्थडे बहुत धूमधाम से मनाया जाता है और इसकी घोषणा गवर्नमेंट की ओर से की जाती है। नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में जून के दूसरे सोमवार और वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में सितंबर के आखिरी वीक या अक्टूबर के पहले वीक में महारानी एलिजाबेथ का बर्थडे मनाया जाता है। इसके अलावा न्यूजीलैंड में महारानी का बर्थडे जून के फ़र्स्ट मंडे और कनाडा में मई के पहले सोमवार को मनाया जाता है।